ये है आर्जे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी खबर तहकिकात अंतर-राष्ट्रिय किसान यूनियन के सदस्यों ने आज अंतर-राष्ट्रिय किसान यूनियन के अध्यक्ष चौदरी विरेंड सिंग के नेत्रित्व में एक दस सूत्रिय ज्यापन जिलादि के माध्यम से भारत सरकार को भेजा इस दोरान मीडिया से बात करते हुए चौधरी विरेंद्र सिंग ने बताया कि आज अंतर राष्ट्रिय किसान यूनियन द्वारा एक दस सूत्रिय ग्यापन उपजिला दिकारी के द्वारा माननिय प्रधन मंत्री को भेजा जा रहा है उन किनी सतारीक का प्रोग्राम था आज हम घोष्णा के अनुसार 10 सूत्रिय मान्गो को लेकर ग्यापन दे रहे हैं उन्होंने बताया कि पहली मान्ग हमारी यह है कि कोरोनवाइरस जो बिमारी चल रही है गाउं देहात में होस्पिटल नहीं है र कर गाउं देहात में हॉस्प दिया जाना चाहिए अन्य मांगो को लेकर यह ग्यापन दिया जा रहा है। दिया जाना चाहिए अन्य मांगो को लेकर यह ग्यापन दे रहे हैं। अगली मांग है अभी सुप्रीम कोट का बयान आया है। सुप्रीम कोट ने केन सरकार से जवाब मांगा है। अंग्रेजो के दुआरा लगाया गाया कानून 75 वर्स आजादी के बाद भी देश दुरहो जैसा कानून किसानों के ऊपर क्यों लगाया गया है। का जवाब मांगा है। उसका भी हमने मांग की है के अंग्रेजो के लगाया हुए कानून वापिस होने चाहिए। हमने मांग की है हमारा जनपद साहरनपूर हाई कोट बैंच 8500 किलो मीटर लखनव 700 किलो मीटर जो हमसे बहुत दूर है और चार परदेशों की जितने हमारे यहां साहरनपूर से जुड़े हुए हैं उनकी 50, 60, 200 किलो मीटर तक राजधानी और उनके सुप्रीम कोट है हाई क तो हम यह मांग कर रहे हैं कि हमारे जनपद साहरनपूर को उतराखंड में से अमिल किया जा और या फिर हर्याने में से अमिल किया जा हमारी मांग है जनपद देवबन तैसिल देवबन मुगल काल अंगरेजो काल से भी पुरानी तैसिल है सबसे बड़ी तैसिल है इसको जन गन्ने का रेट बढ़ना चाहिए और किसान मजदूर छोटे वाया परी जितने हैं उनकी बिजली फिरी होनी चाहिए यह हमारी 11 मांगे हैं और आज हम ग्यापन दे रहे हैं अगर तरकार इन पर ध्यान नहीं देती हम जन जागरन अभियान चलाने का काम करेंगे